तो स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel comic starer पे। और आज हम शुरू करने जा रहे हैं CROOKBOND की कॉमिक्स CROOKBOND की YMLOAK YATRA का भाग दूसरा। तो चलिए शुरू करते हैं। कुछ ही क्षणों के बाद वहाँ एक साधारण सा कमरा दिखाई दे रहा था। गुड, अब तुम लोग यहाँ अपनी टेबल कुर्सी लगाकर अकाउंट्स व अन्य कामों में जुट जाओ, ताकि किसी को भी तुम लोगों पर संदेह न हो पाए, संदेह ना हो पाए। Yes sir. उसके बाद सेठ गूंगामल लंबे डग भरता हुआ ड्राइंग रूम की ओर चल पड़ा। जब सेठ गूंगामल अपने ड्राइंग रूम में पहुंचा, नमस्कार सेठ जी। अरे इंस्पेक्टर साहब, आप? कहिए इंस्पेक्टर साहब, मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ? कष्ट के लिए क्षमा चाहता हूँ सेठ जी, मुझे आपकी कोठी की तलाशी लेनी है। यह रहा सर्च वारंट। सर्च वारंट दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है इंस्पेक्टर साहब, बस इतना ही बता दीजिए कि आपको हमारी कोठी की तलाशी लेने की यह अचानक ज़रूरत कैसे पड़ गई। हमें विश्वस्त सूत्रों से पता चला है कि आपकी कोठी में नशीली पदार्थों का गैर कानूनी धंधा होता है। ओह, इसका मतलब यह हुआ कि CROOKBOND ने ही इन्हें यह सूचना दी थी। चलो अच्छा हुआ, उनकी लाशें चैम्बर समेत कमरे से हटा दी गई। यह आप क्या कह रहे हैं इंस्पेक्टर साहब, यह सब झूठ है। भला मेरी कोठी में गैर कानूनी धंधा? सॉरी सेठ जी, जब तक तलाशी नहीं ली जाती मैं इस संबंध में कुछ नहीं कहना चाहूँगा। यदि यह बात है तो आप शौक से तलाशी ले सकते हैं। धन्यवाद सेठ जी। फिर सब पुलिस वाले सेठ की हवेली की तलाशी लेने में शुरू हो गए। उन्होंने एक एक कमरे का निरीक्षण किया, लेटरिन और बाथरूम तक उन्होंने चेक किए, लेकिन पटाख सिंह के हाथ कोई ऐसा सूत्र नहीं लगा जिससे यह प्रमाणित हो सके कि सेठ गूंगामल गैर कानूनी धंधा करता थे। आश्चर्य है, CROOKBOND ने इस तरह का मजाक क्यों किया? फिर वह स्वयं कहाँ है? मेरे लिए और कोई हुक्म इंस्पेक्टर साहब? हमें मिली इन्फॉर्मेशन गलत थी सेठ जी, इससे आपको जो तकलीफ हुई उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। अच्छा, अब इजाज़त दीजिए। फिर सेठ से विदा लेकर पटाखा सिंह कोठी से बाहर निकल आया, लेकिन रह रह कर एक बात अभी भी उसके मन में खटक रही थी। नहीं, CROOKBOND मेरे साथ ऐसा मजाक नहीं कर सकता, जरूर दाल में कुछ काला है। सुनो, तुम चारों सेठ जी की कोठी की सावधानी से निगरानी करोगे और जब तक मैं आदेश न दूं तुम लोग निगरानी से नहीं हटोगे। Yes sir. उसके बाद पटाखा सिंह बाकी सिपाहियों के साथ वापस लौट गया और निर्देशित चारों सिपाही कोठी के चारों तरफ फैलकर कोठी की निगरानी करने लगे। हम्म, तो कोठी पर निगरानी रखी जा रही है शीघ्र ही। सर, हमारे लिए एक और मुसीबत खड़ी हो गई है। क्यों, क्या हुआ? सर, इंस्पेक्टर पटाखा सिंह तो वापस चला गया, लेकिन चार सादा वेश सिपाहियों को कोठी की निगरानी पर लगा गया है और उनके रहते CROOKBOND और उसके साथी मोटू की लाश को कोठी के बाहर ले जाकर ठिकाने लगाना खतरे से खाली नहीं होगा। यह तुम क्या कह रहे हो? मैं ठीक कह रहा हूँ सर, छत से मैं सब कुछ अपनी आंखों से देख कर आ रहा हूँ। ओह, यह तो वास्तव में बहुत बुरा हुआ है। खैर, तुम ऐसा करो, उन दोनों धतूरे के बीजों को कोल्ड रूम में रखने रखवा दो ताकि उनकी लाशें न सड़े। जब एक दो दिन में पुलिस की निगरानी हट जाएगी तब उनकी लाशों को ठिकाने लगा देना। ठीक है सर। साले कमबख्त मर गए, लेकिन मरते मरते भी एक इल्लत मेरे गले में बांध गए। बांका बिहारी, तुम लोग ध्यान से सुनो, कुछ दिनों के लिए तुम लोग कोई ऐसा काम नहीं करोगे जिससे निगरानी करने वालों को कोई संदेह हो संदेह हो, समझ गए? Yes sir. शीघ्र ही यमदूत CROOKBOND और मोटू को लेकर एक विशाल किंतु भयानक ढंग से बने महल के सामने उतरे। अरे, यह हम किस भयानक स्थान पर आ गए? हुजूर यमदूत जी, यह आप हमें किस नरक में ले आए? अब तो कुछ बताइए, आखिर कब तक आप हमारी बोलती बंद रखेंगे? खामोश मूर्ख, यह नरक नहीं बल्कि YMLOAK है। यहाँ तुम्हारे पाप और पुण्य का फैसला होगा। ओह, तो यह भयानक शहर ही YMLOAK है। ओह, ये यमदूत तो कहते थे कि हमारा पृथ्वीलोक यानी मृत्युलोक ही सब लोकों में सबसे भयानक है। सुनो, अब तुम दोनों को चुपचाप हमारे साथ महल के भीतर चलना है। यदि तुमने कोई शोर शराबा किया तो महाराज यमराज जी तुम्हें कोई भयानक दंड दे सकते हैं। चलो। यमदूत उन्हें लेकर उस महल के भीतर दाखिल हुए। बाप रे, बाहर की तरह भीतर का माहौल भी भयानक है। मुझे तो झुरझुरी सी आ रही है। हाय, छोटी सी उम्र में इतने भयानक लोक की यात्रा करनी पड़ेगी, यह तो कभी सोचा भी नहीं था। शीघ्र यमदूत उन्हें लेकर एक लंबे चौड़े कमरे में पहुंचे, जहां विशालकाय एवं भयानक चेहरे मोहरे के यमराज जी अपने सिंहासन पर मौजूद थे। महाराज की जय हो। हम्म। यमराज जी का भयानक शक्ल सूरत देखकर उन्हें अपने पिता धमाका सिंह की बात याद बात धमाका सिंह की शक्ल याद हो गई और अपने अगले पल उन्हें सिंहासन पर बैठे यमराज अपने पिता धमाक सिंह के रूप में दिखाई देने लगा। आहा डैडी, आप यहाँ भी आ गए। वो मारा फूफा जी तो हमसे भी पहले यहाँ पहुंचे। अब हमें किसी का कोई डर नहीं है। अगले ही पल, मुझे क्षमा कर दीजिए डैडी, समय न होने के कारण मैं आपकी आज्ञा का पालन न कर सका, शरीफों जैसा हुलिया न बना सका। लेकिन मैंने आपकी आज्ञा का पालन किया है फूफा जी, इसलिए मुझे आशीर्वाद दीजिए और मेरे सारे पाप माफ कर दीजिए। अरे परे हटो मृत्युलोक वासियों, मेरे पैरों को हाथ लगाकर मुझे अपवित्र मत करो।
यह आप क्या कह रहे हो डैडी? कहाँ तो आप हमें घर पर नित्य अपना पुलिसिया डंडा दिखा दिखा कर अपने कदमों पर नाक रगड़ने के लिए कहते थे और कहाँ अब यह कह रहे हैं कि हमारे आपको पैरों को हाथ लगाने से आप अपवित्र हो जाएँगे। हाँ फूफा जी, मुझे तो अपनी आँखों और कानों पर जरा भी विश्वास नहीं हो रहा है। कहीं आप यहाँ आकर हमें भूल तो नहीं गए? खामोश मूर्खों, मैं तुम्हारा कोई डैडी या फूफा नहीं हूँ, मैं यमराज हूँ, यमराज, यानी YMLOAK का राजा यमराज। हे कहीं आप हमसे मजाक तो नहीं कर रहे हैं फूफा जी? बस यस डैडी, सच सच बताइए, कहीं इस सिंहासन पर बैठने के बाद आपकी नीयत तो नहीं फिर गई है? खामोश दुष्टो, हमसे दिल्लगी करते हो, यानी मौत के देवता यमराज से? सुनो, यदि अब तुम दोनों में से किसी ने एक शब्द भी मुँह से निकाला तो हम उसे जमीन में गड़वा कर उस पर अपने लोक के चूहे छुड़वा देंगे। चूहे? हाँ चूहे, जो तुम्हारे लोक के हाथियों से भी चौगुने हैं। अरे बाप रे, तब तो खामोश रहने में ही भलाई है। उसके बाद चित्रगुप्त जी जी महाराज, आप जल्दी से अपने कार्यालय से इन दोनों के जन्म व मृत्यु जन्म मृत्यु व पाप पुण्य का खाता लेकर आइए। जो आज्ञा प्रभु, कहकर चित्रगुप्त जी वहाँ से चले गए। लेकिन शीघ्र ही वे बदहवास बदहवास से दौड़े दौड़े पुनः वहाँ पहुँचे। गजब हो गया प्रभु, गजब हो गया। क्या हुआ चित्रगुप्त जी, आप इतने घबराए हुए से क्यों हैं? बात ही कुछ ऐसी है प्रभु, जिन्हें आपके दूत पकड़ कर लाए हैं ये दरअसल वे नहीं हैं जिन्हें पकड़ कर लाना था। इन दोनों के खातों में तो अभी बहुत लंबी आयु लिखी है। क्या? ओ नहीं, हमारे दूतों से ऐसी गलती हरगिज नहीं हो सकती। निश्चय ही आपको भ्रम हुआ है। हैं? मुझे भ्रम हो सकता है महाराज, लेकिन मेरी बहियों को नहीं। मेरी बहियों में दर्ज विवरण के मुताबिक यहाँ इस समय लंजू पंजू नामक दो व्यक्तियों को होना चाहिए था, जबकि ये दोनों लंजू पंजू हरगिज नहीं हो सकते। यह आप क्या कह रहे हैं चित्रगुप्त जी? यदि ये दोनों लंजू पंजू नहीं है तो ये फिर कौन है? प्रभु, आपके इस प्रश्न का जवाब तो आपके ये दूत ही दे सकते हैं, मैं भला इस संबंध में क्या कह सकता हूँ। लेकिन हम तो आपके बताए व्यक्ति को ही व्यक्तियों के की ही आत्माओं को लाए हैं चित्रगुप्त जी। आप ही ने तो कहा था कि आज हमें मृत्युलोक के भारतवर्ष नामक देश से लंजू पंजू नाम के दो व्यक्तियों की आत्माओं को लाना है, जो सेठ गुंगामल की कोठी नंबर तेरह लिंक रोड में सात बजकर दस मिनट पर मृत्यु को प्राप्त होंगे। मैंने ठीक ही कहा था, लेकिन ये दोनों वह नहीं है। इनमें से एक का नाम CROOKBOND उर्फ अनोखे लाल है और दूसरे का नाम मोहन उर्फ मोटू है। परंतु सात बजकर दस मिनट पर तो हमें वहाँ यही दोनों मृत्यु को प्राप्त होते मिले थे। सत्यानाश! फिर जरूर कहीं कोई गड़बड़ी हुई है। ठहरो, मैं इन दोनों से ही पूछता हूँ।
ए, तुम दोनों लंजू पंजू की जगह सेठ गूंगामल की कोठी पर कैसे पहुँच गए? और लंजू पंजू की जगह तुम दोनों कैसे मारे गए? <laughs> वाह, क्या बात है। गलती खुद करते हैं और जवाब दूसरों से मांगते हैं, यानी मर, मारते खुद हैं और मरने पर पूछते हैं तुम कैसे मरे? कमाल है, भगवान भी गलती करते हैं, वह तो मैंने कभी सोचा ही नहीं था। लगता है यहाँ का हिसाब किताब भी अंधेरे नगरी चौपट राजा की तरह है, अंधेर नगरी चौपट राजा की तरह है। खामोश, ठीक तरह से जवाब दो वरना मैं अभी तुम दोनों को जमीन में जिंदा गड़वा दूंगा। तब जल्दी से गड़वा दीजिए महाराज, ताकि धर्मराज, ताकि आप, आपके ऊपर जो है धर्मराज जी हैं उन्हें भी मालूम हो सके कि आप क्या उल्टा सीधा काम करते हैं, क्या क्या गड़बड़ी करते हैं, और फिर अपनी गलतियों को छिपाने के लिए, अपनी भूल को ढकने के लिए बेगुनाहों पर क्या क्या जुल्म ढाते हैं, कैसे कैसे अत्याचार करते हैं। हे राम, यह मैं किस मुसीबत में फंस गया। अब क्या होगा चित्रगुप्त जी? हम अपने दूतों से हुई भूल के बारे में महाराज धर्मराज जी को क्या जवाब देंगे? यदि उन्हें हमारी इस लापरवाही के बारे में जरा सा भी भनक लग गई तो न जाने वह हमें क्या सजा देंगे। मेरी समझ में तो केवल एक ही उपाय है महाराज, कि इन्हें तुरंत मृत्यु लोक में धक्का देकर इन्हें इनका शरीर वापस दे दीजिए, वरना आपकी खटिया खड़ी होने से कोई नहीं रोक सकता। मैंने इनका पाप पुण्य का खाता भी देखा है, इनके खाते में एक भी पाप नहीं है, सब पुण्य ही पुण्य है। यदि धर्मराज जी को यह मालूम हो गया कि आपकी जरा सी लापरवाही के कारण दो देवता स्वरूप मनुष्य की आत्माओं को जबरन यहाँ लाया गया है, तो न केवल आपको इस भूल का दंड भोगना पड़ेगा, बल्कि हो सकता है वह आपको पदच्युत करके इन दोनों में से ही किसी को, किसी एक को आपका सिंहासन सौंप दें। नहीं नहीं, ऐसा मत कहिए चित्रगुप्त जी, हम अपने आप को छोड़ सकते हैं लेकिन सिंहासन को नहीं। तो फिर देर मत कीजिए महाराज, तुरंत अपने दूतों का आज्ञा दीजिए कि वो इन्हें सादर मृत्युलोक में पुनः छोड़ आएं। ठीक है, मैं ऐसा ही करवाता हूँ। दूतों जाओ, हमारे अजीज मेहमानों को बाइज्जत इनके लोक में पहुंचाओ, और ध्यान रहे हमारे दोस्तों को मार्ग में किसी किस्म की कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए, और हाँ, इन्हें आरामदायक वाहनों पर ले जाना। जो आज्ञा महाराज। और सुनो, इनके स्थान पर लंजू पंजू को लेकर आना ना भूलना। मेरे विचार से वे अब तक सेठ गूंगामल की कोठी पर अवश्य पहुंच चुके होंगे। जी महाराज। मेरे प्रिय मित्रों, हमारे दूतों की छोटी सी गलती से आप दोनों को जो कष्ट उठाना पड़ा उसके लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं। आप दोनों इनके साथ जाइए, ये आपको पुनः आपके शरीर में पहुंचा देंगे। परंतु CROOKBOND तो अब तक मन ही मन एक योजना बना चुका था। क्षमा मांगने से अब कुछ नहीं होने वाला महाराज, गलती आपने की है, इसलिए इस गलती का फल भी आपको भुगतना पड़ेगा। क्या मतलब? तुम क्या चाहते हो, क्या कहना चाहते हो?
सिर्फ़ यही कि अपने लोक में जाने से पहले हम धर्मराज जी को सारी बात बताना चाहते हैं। नहीं नहीं, तुम ऐसा नहीं कर सकते, हम तुम्हें उनसे हरगिज नहीं मिलने देंगे। तब हम भी आपके दरबार से एक इंच भी नहीं हिलेंगे, चाहे आप हमें ज़मीन में ही क्यों नहीं दफन कर दें। हाय, यह किन चालाक इंसानों की आत्माओं से पाला पड़ गया। चित्रगुप्त जी, आप ही समझाइए ना इन्हें कि हमारी बात मान ले, ये दोनों तो हमारी जान के जंजाल बनते जा रहे हैं। ठहरिए महाराज, मुझे सोचने दीजिए। कहकर चित्रगुप्त जी किसी सोच में डूब गए। यमराज जी की समस्या का चित्रगुप्त जी ने क्या हल निकाला? क्या CROOKBOND और मोटू YMLOAK के साथ साथ स्वर्गलोक की भी यात्रा कर सके? सेठ गूंगामल और उसके साथियों का क्या हुआ? क्या यमराज जी CROOKBOND और मोटू को वापस पृथ्वी पर भेज पाने में सफल हो सके? इन सब प्रश्नों के उत्तर जानने के लिए पढ़े मनोज कॉमिक्स के आगामी अंक CROOKBOND और स्वर्गलोक में हंगामा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं CROOKBOND और स्वर्गलोक में हंगामा कॉमिक में। तब तक के लिए good bye, thanks for watching.